नमस्कार, मैं आशा प्रजापति स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल Asha cooking corner में। और आज तैयारी चल रही है palak paneer banane ki। तो मैंने जो पालक है उसको अच्छे से साफ़ करके धो कर रख लिया था। उसके बाद मैंने इसको एक पतीले में डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक और हरी मिर्च काट कर। और इस तरीके से ये अदरक और हरी मिर्च इसके अंदर डालने के बाद मैं चढ़ा दूँगी इसको गैस पर। और इसको उबलने के लिए रख देंगे हम। थोड़ा सा पानी डाला मैंने और फिर इसको ढककर रख दिया उबलने के लिए। और ये देखिए पालक उबल गया है। अब इस पर पालक का जो है पानी मैंने अलग कर लिया है और इस पालक को मैं रख दूँगी ठंडा होने के लिए। अब मैंने दोबारा गैस पर चढ़ाया पतीला, उसके अंदर डाला मैंने तेल, फिर डाला जीरा और जीरा भुनने के बाद मैंने उसके अंदर डाल दिया प्याज और प्याज को भी मैं अच्छे से भून लूँगी। और ये प्याज हमारी जो है अच्छे से भुन गई है। अब मैंने इसके अंदर डाल दिया टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसके अंदर मैंने डाले कुछ मसाले जैसे कि हल्दी, नमक और धनिया। उसके बाद इस मसाले को हम थोड़ा भूनेंगे जब तक हमारे टमाटर अच्छे से नरम नहीं हो जाते। उसके बाद जब तक हमारा मसाला भुन रहा है तब तक मैंने जो है ये पालक का जो उबला हुआ पालक था इसको मैंने पीस लिया मिक्सी में। उसके बाद हमारा जो है मसाला भी देखिए भुन चुका है अच्छे से। उसके बाद मैंने इस प्यूरी को डाल दिया है इस मसाले के अंदर और अब हम इसको भी अच्छे से चला लेंगे और इस तरीके से अच्छे से इसको चलाएंगे और थोड़ी देर हम पालक को भी भुनने देंगे। और बहुत ही अच्छी और टेस्टी सब्ज़ी बनती है पालक पनीर की, बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत ज़्यादा इसमें आ, कुछ करना नहीं पड़ता है, बहुत आराम से ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही स्वाद भी लगती है खाने में। और ये देखिए जब तक पालक हमारा भुन रहा है तब तक मैंने कट कर लिया अपना पनीर। और पनीर कट करने में बहुत ही मज़ा आता है, बहुत अच्छे से एकदम नरम नरम जब ये कटिंग करते हैं हम तो बड़ा अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने ये पालक जो है हमारा भुन गया था उसके अंदर मैंने डाल दिया ये पनीर और इसको अच्छे से मिक्स करके छोड़ देंगे थोड़ी देर इसको पकने के लिए। अब मैंने इसके अंदर डाला पानी, जो भी मिक्सी के अंदर हमारा पेस्ट लगा हुआ था वो सारा धोकर वो पानी मैंने सब्ज़ी के अंदर डाल दिया है। और उसके बाद मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। गाढ़ा खाना है तो गाढ़ा खा रखिए और अगर थोड़ा पतला करना है तो पतला कर लीजिए और फिर इसको ढककर उबाल आने तक पकाएंगे। इसके बाद मैंने डाला इसके अंदर गरम मसाला और गरम मसाला डालने के बाद थोड़ी देर हम इसको और पकाएंगे ताकि गरम मसाले का जो फ्लेवर है वो अच्छे से सब्ज़ी के अंदर आ जाए। उसके बाद बन गए हैं यहाँ पर गर्मा गर्म पराठे और बस लंच हमारा हो गया एकदम रेडी। तो बस खाइए और खिलाइए और खुश रहिए।